नमस्कार दोस्तों तो यहाँ पर पेटीएम पेमेंट बैंक के लिए एक बहुत बड़ी बैड न्यूज़ है। तो यहाँ पर एक्शन लिया है आरबीआई ने सेक्शन 35 ए के अंडर। जी हाँ दोस्तों तो जितनी भी बैंकिंग एक्टिविटीज़ हैं पेटीएम की, वॉलेट, यूपीआई और जितने भी दूसरे ट्रांजैक्शंस वगैरह होती हैं, जो भी ट्रांजैक्शन आईएमपीएस, जो भी ट्रांजैक्शंस हो रही हैं बेसिकली सभी की सभी बैन हो जाएंगी उनतीस फरवरी से। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर पेटीएम शेयर के बारे में बात करेंगे तो जी हाँ दोस्तों, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि पेटीएम के ऊपर क्या क्या इफेक्ट पड़ेगा पेटीएम कस्टमर्स के ऊपर। तो बेसिकली यहाँ पर कोई भी वॉलेट वगैरह पेटीएम बैंक यूज़ नहीं कर पाएगा, ना ही वॉलेट। हालांकि जो अगर आपका पैसा ऐड है तो वो आप यूज़ कर पाओगे, वो आप निकाल भी पाओगे, लेकिन उसके अलावा आप कोई भी नया पैसा ऐड नहीं कर पाओगे, ना ही कोई इकोनॉमिक ट्रांजेक्शन्स कर पाओगे और यूपीआई भी यूज़ नहीं कर पाओगे। तो ये एक बहुत बड़ा झटके वाली बात है। तो गाइस मैं यहाँ पर आपको शेयर्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर डेफिनेटली पेटीएम के शेयर को बहुत बड़ा झटका लगेगा। तो आप देख सकते हो कि पिछले एक महीने में 18% ग्रो किया है पेटीएम का शेयर। तो आपको याद होगा कि अराउंड 600-650 पर इसका शेयर का प्राइस चला गया था और उसके बाद से क्या मतलब बढ़िया ग्रोथ करी है इसने 18% सिर्फ एक महीने के अंदर। और गाइस यहाँ पर अगर हम छः महीने की बात करें ना, तो आप देख सकते हो कि 800 से हज़ार रुपये में ये घूम रहा था पेटीएम का शेयर काफ़ी लंबे टाइम तक, लेकिन फिर एक दिन झटका लगा और फिर ये छः सौ रुपये तक गया था और उसके बाद इसने अच्छी अठारह परसेंट ग्रोथ करी है। तो यानी कि दोस्तों अब इसको एक और बड़ा झटका लग सकता है यहाँ पर जब भी अब ट्रे, ट्रेडिंग से, ट्रेडिंग सेशन फरवरी एक, एक फरवरी को स्टार्ट होगा। तो हाँ गाइस, यहाँ पर अगर आप पेटीएम में इन्वेस्ट करने की सोच रहे हो या फिर अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट कर रखा है तो ये आपके लिए सोचने वाली बात है। तो हाँ गाइस, इससे रिलेटेड कोई भी अपडेट होगी तो आपको InfoBuddy यूट्यूब चैनल पर पता चल जाएगा, इसलिए सब्सक्राइब कर लेना चैनल को और नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।